नमस्कार घड़ी में दो बढ़ चुके हैं वक्तु चलाये दिन बर की तमाम उन बड़ी खबरों का जिसका करते हैं आप इंतिजार स्वागत है आप सभी का निज इंडिया के निज रूम में जहाँ पर हम आपको दिखाएंगे खबरे सीधे निज रूम से अभिशेक जो आपके लिए जाननी बेहत जरूरी है वो खबरे सीधे निज रूम से हम आप तक पहुँचाएंगे नीतू नमस्कार मैं हूँ आपके साथ तीतू गुपता तो चलिए शुरूम से की और सबसे पहले जानते हैं कि आज कौन-कौन सी बड़ी खबरे है जिस पर करेंगे एक घंच लगतार चर्चा और जानेंगे इन खबरों के अंदर की जो सूचनाय है जो जानकारिया है वो आप तक पहुंचाएंगे इस एक घंचे के बोल्टे में तो सबसे पहले हेडलाइन पर नज़र डालेते हैं पहली खबर अपके जिवाल की बारी आखिर क्यों कहा जा रहा है दिल्ली में आज हो हला कायम है और मनीश सोदिया की जमानत याचिका पर भी सुनवाई होनी है अपडेट इस बुलेटिन में आपको जरूर बताएंगे तो आज के दिन की दूसरी बड़ी खबर सिसोदिया पर एडी का प्रहार कितने गंटे तक पूस्ता आच हुई एडी के कौन-कौन से सवाल रहे और आज के दिन कैसी हल चले दिल्ली में निज़र इंडी आपको ये भी बताए दूसरी खबर के बाद नज़र डालेंगे तीसरी खबर पर और ये खबर है सिसोदिया सतेंद्र जैन तो जाकी असनी सरगना बाकी पोस्टर जारी किया गया है बीजेपी के तरफ से इस पोस्टर की पूरी जानकार इस बुलिचिन में आगे तो आज के दिन की चौथी बड़ी खबर होगी लालुक के करीवियों के 15 ठिकानों पर इचापे मारे लालुक की बेटियों के घर पर भी चापे मारी लेकिन चापे मारी के अंदर क्या कुछ है ये भी हम आपको बताएंगे इसके अलावा अगली खबर पर भी नज़र डालते हैं पाचवी खबर जंतर मंतर पर हो हल्ला चल रहा है केंदर पर हमला किया गया है और जमतर विरोधी जो है यहां प्रदर्शिन कर रहे हैं ये पूरी जानकार इस बुलिचिन में तो आज के दिन की पाच ये बड़ी खबरें जिस पर पलपल की अपडेट न्यूस इंडिया सीधे आपको क्राउंट जीरो से पहुचाएगा लेकिन आज के दिन सिसोधिया की कोट में पेशी अब से कुछी दिर में पेशी की दोरान सुनवाई होगी और क्या हल चल वहाँ है दिलनी में जम कर सियासत कर मारी है इस पूरे मामले को लेकर क्योंकि लगतार प्रेस कॉंफरेंस का दौर जा रही है और कहा ये जा रहा है कि अभी कई एरसे चेहरे हैं जो बेनकाब होने बाकि हैं शराग भोटाले मामले को लेकर अब शेख बिलकुल तो देखिए मनीश शिसोधिया की बसी कुछी देर में पेशी होनी है राउजे वेन्यू कोट लेकर पहुँच गई है पुलिस और आपको बता दे की ये तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं आप अपने टीवी स्क्रीन पर तस्वीरे देख सकते हैं मनीश शि बिल जाती है क्योंकि इससे पहले अगर बात की जाए तो सीबी आई साथ दिनों तक अपनी कस्टेडी में रख करके मनीश शिसोधिया से पूछताच कर चुकी है अब एडी ने गिरफतार किया था मनीश शिसोधिया को और उनकी पेशी राउजे वेन्यू कोट में होनी है तस्वीरे जो हैं वो राउजे वेन्यू कोट की हम आपको दिखा रहे हैं ब्लू टी शिट में आपको मनीश सिसोधिया मुस्कुराते हुए नजर आएंगे यह तस्वीर आप देखिए यह तस्वीर जो है वो बहुत सारी बाते भी कह रही है तो बड़ी खबर आपको बता कोट में रखने के लिए पहुंची है अब देखना एहम होगा कि क्या कस्टडी मिलती है या नहीं सागर बिल्कुल बॉडी लेंग्विज को आप समझी और पड़ी है सिसोधिया कि से मैं बॉडी लेंग्विज क्या कह रही है मुसको राता हुआ चेहरा ऐसा लग रहा है कि के लिए धी है कि आप से कुछ ही दिर में क्योंगी कोट पहुच्च के हैं सिसोधिया है वही देखें जमानत पर भी आज के दिर राउजैमनी कोट में सुनिवाई होने वाली है ग्राउंड जीरो पर हमारे सहोगी बने पलपल की अपडेट आप तक कम पहुचाएंगे सुन इडी की तियार में इसी सोधिया से साथ मार्च वो तारीक थी जब 6 घंटी की पूस्ताच हो यानि की होली के पिछले वाले दिन जब पूरा देश जस्ट में डूबा था एक तरफ इनसे पूस्ताच हो रही थी वही तेलंगाना की सीम की बेटी जिनको इडी का बुलावा है नाम है के कविता इनको भी इडी ने बुलावा दिया और आने वाले दिनों में वो भी सवालों का सामना करेंगी इडी और सीपी आई के तस्वीरें ये पेशी की दोरान की लेकिन आज के दिन भी हलचाल इस समय जोरों पर है देखिए लाई वी तस्वीरें जो नीज अंड कि आम आदनी पार्टी पाक साफ है निज बिलकुल ऐसे में दो सायोगी हमारे साथ जोड़ गए हैं इस वक्त नमित्यागी आप दफ्तर के बाहर से है और अली शरर मेर साथ जोड़ गए हैं राओ जैवनियों कोर्ट से सबसे पहले अली आपके पास आना चाहेंगे कोर्ट की रिमांड चाहिए क्योंकि कैई ऐसे महतुपोंड सवाल हैं जिसके बारे मां उनसे पूस्ताच करनी है क्योंकि कल भी बीते आठ गंटे पूस्ताच के बाद एडी ने ग्रफतार कहता तिहार जेल से शिशोधिया को तो कहा जा सकता है दस दिन की जो रिमांड मांगी जा रही उसमें कम से कम तो रिमांड दे ही जाएगी कोट की तरफ से क्योंकि कोट की तरफ में जो पहलू रखा गया वह ऐसे एहम पहलों को लेते हुए अब रिमांड याची का लगाई गए जिसमें कोट को रिमांड देने ही पड़ेगी लेकिन कुल मिलाके कहा जा सकता है कि अमादे पार्टी के कद्दावर नेता मनी शिशोद्या की मुश्किल हैं खतम नहीं बलकि बढ़ती नजर आ रही हैं पहले सीवाई के शिकंजा था अब एडी का शिकंजा उन पर लगातार कसता जा रहा है रावन यावनियों कोट के बाहर भी जो पूरी तरह से तैयारी है कर दी गई थी और अब वो अंदर जो उनकी सिसला है वो शुरू होने वाला है इसके बाद भी निर्ने लिया जाएगा क्यों को यहां से जो उनकी बेल एप्लिकेशन उसके अलावा जो डिमांड एप्लिकेशन लगाई लिए इसी में एक चीज में आप से समझना चाहूंग कि क्या अब जो सुनवाई जमानत याचिका को ले करके होने वाली है उस याचिका का महत तो अब कितना रह जाता है क्योंकि वहां अगर जमानत मिल भी जाए अगर इसकी संभावनाय बनती भी है तो दूसरी तरफ एडी ने रिमांड की मांग किया दस दिनों की तो उस सुन आप्लिकेशन सुनवाई के लिए बेल की लेकिन उसको कोई बहुत जाद महतूत नहीं रह जाता है क्योंकि अगर उन्हें बेल मिल भी जाती है तब इन जेल में रहना पड़ाए और इडी की कस्टिटी में रहना पड़ाए तो अभी कहा जा सकता है को उस एप्लिकेशन का क सामने बिठाला जाएगा क्योंकि कहना है एडी के कुछ अधिकारियों के सुत्र कहाले से सवर है कि कैई ऐसे महत्पूर्ण उनके पास गवाह और सबूत मौजूद है जिनके आमने सामने बिठाकर बात की जाएगी क्योंकि 170 सिम अलग अलग मुबाइलों से बदले गए थे लेकिन अभी सुनवाई के दोरा नहीं है क्योंकि आम आपनी पार्टी बार बार ये कहती रहे कि हम तो पाक साफ हैं कुछ भी कर लिजे हम अपने आप कुस्से दितों करी लेंगे नमेट देखें बिलकुल सागर उस सवाल का जवाब मैं दूँगा लेकिन बड़ी अपडेट ये है कि कोट के अंदर जो सुनवाई है वो शुरू हो गए ये बड़ी जानकारी मेरे पास आई है जो कोट रूम के अंदर वकील पहुँचे हैं उन्होंने अपनी सुनवाई शुरू देखें कि आखिर उनको मनीज सिसोधिया की दस दिन की रिमांड क्यों चाहिए अब उस सवाल पर आता हूं जो आपने किया जो मनीज सिसोधिया की बोडी लेंग्वेज दिखा रही है उससे सीधे दोर पर नजर आता है कि अभी तक एड़ी और सीबियाई को उनके करें तो आला कि कल देख शाम एड़ी ने मनीज सिसोधिया को जब ग्रफतार किया उसके बाद आज सुबह मुख्यमंतरी अर्विंद के जरिवान ने भी ट्वीट किया राद भी नोंने ट्वीट किया था कि मनीज सिसोधिया को आज बेल मिलने वाली थी इसी डर की वज़े से ईडी ने उनको ग्रफतार किया है लेकिन लगतारा मंध्व पाठी जो कह रहे ही कि इडी ने भी चापे मारी कि लेकिन अभी तक कोई सबूत कोई जो साक्षय है वो सीबी आई और एडी को नहीं मिला है अगर वाकरी आप ट्वीट का भी जखर कर रहे हैं और सीधे सीधे अर्विंद केश्रिवाल ने ट्वीट के जरीए कहा है कि इनका तो एक ही मकसद है कि जेल के अंदर ही इसी सोधिया रहें आज कोट में सुनवाई होनी है देखना ये कि कोट की तरफ से क्या फैसल आएगा लेकिन आमादमी पार्टी अब आगे क्या कदम उठाती भी नजर आ रही है क्योंकि वो दन भी याद आ रहा है जब वो डेप्टी सीम के तौर पर तैनात थे इस्तीफा दे दिया उस वक्त आ देखे दरसल अगर हम दोनों ही पार्टियों की बात करें तो एक तरफ जहां बीजेपी ने अभी कुछ देर पहले मेरे कैमरापरसन दिखाएंगे कि आमादमी पार्टी के दफ्तर की ही रोड है दूर आपको दिखा जो वजरवान है दिल्ली पूलिस का वो आपको खड़ा है पदभार है उन्होंने संबाला है उनके सामने चुनोते भी काफी ज़्यादा है ऐसे में आमादी पार्टी ने जो पहले प्लान बनाया था कि वो जन जागरुकता अभियान चलाएंगी डो टो डोर केंपेंगी मनीज सिसोधिया की गिरफतारी के विरोध में उसको लेकर ठीक है मैं आओंगे इस पर भी आप लोग बने रहीएगा क्योंकि अभी इस वक्त बड़ी बात ये है कि सुनवाई शुरू हो चुकी है और देख रहा है ये है कि कोट की तरफ से क्या कुछ फैसला आता है फिलाल बहुत शुक्रिया तो कुल मिलाकर ये होहला अभी खत्म हुआ है क्योंकि बीजेपी आज परदर्शन कर रही और बीजेपी ने आज शेल्टर बना दिया है जिसमें सतियंधर जैन को दिखाया अगया मनिश सिसोधिया को दिखाया गया है और इसके अलावा पोस्टर के जरीए भी ख trip प्रदशन किया जा रहा है मैं रख रहे हैं और वहां से जो एक एक अपडेट आ रहा है वो आप तक पहुचा रहे है नीटो जो पूचताच की गई है उस पूचताच से एडी असंतुष्ट नजर आ रही है अली लगतार हमारे साथ राव जैवेन्यू कोर्ट से बने हुए है अली इस वक्त जो अपडेट आया है कि एडी के वकीलों ने जजज साहब के सामने ये कहा है कि पूचताच के दौराल सहयोग नहीं मिला मनीश सोधिया का ऐसे में रिमांट पर लेने के लिए ये स्ट्रॉंग याचिका नजर आ रही है इडी की तरफ से दिखे बिल्कुल नीटो अंदर जवाब सवालां को सिसला जारी है जज के सामने जो एडी का दिवक्ता पेश हुए है उनका ये कहना है कि दस दिन की रिमांट इस लिए लगाई है क्योंकि जो आठ गंटे की आप से पहले छे गंटे की जो पूस्ता तिहार जियल में की गई है वो परियाप नहीं है और यदि उनने समय मिल जाता है तो कई ऐसे महतरपूर्ण सवाल हैं जिसका जवाब ढूनना भी बाकी है कई ऐसे गवाँ हैं जिनको आमने सामने बिठा कर बात करनी है पिर दूसी तरफ शिशुद्या की तरफ से जो एदिवक्ता है वो खामोश है इस तरह की खबर अंदर की तरफ से आ रही है कि अभी फिलाल जो एदि के दिवक्ता है उनकी बहत चल लगाई है जसा आप से और वो ये कह रहे हैं कि दस दिन की तो रिमाड याची के लगाई है इससे दे दी जाए जिससे के शराब नीती घोटाले में जो करोणों का घोटाले है और खुलकर सब के सामने आएगा एक बड़ी जो शराब नीती के चलते घोटाले की शुरुवात की गई थी उसका एंड करना है इसके चलते हमें ये समय दे दिया जाए इस तरह की सुनवाई अंदर चल रही है चलिके अली बिल्कुल बने रही है का लॉट कराऊंगा तस्वीर हम आपको लगतार दिखा रहे है इस समय कोट की बाहर की कैसी हल चल है वो भी और सुपर से लगता है निउस इंडी आपको पलपल की अपडेट भी दे रहा है लेकिन आप बात करेंगे ठगों की महाठग य उकिया और सुकेश चंद्रशेकर ने क्या कuar टुकेश चंद्रशेकर का बड़ा बयान अपी डिवी स्क्रीन पढ when ना हूर की मामली में पल्याक अगली कोई रफ्तारी डिल्लिक की सरकार को खटगरे में खड़ा किया है ने तो बिलकुल तो कोल मिला करेंगा पतियाता प्रेश के फ्रिश कहित है लेकिन नकिन का स्थी पनि सुट्ट तो देखिए सुकेश चंदरशेखर ने कुछ बड़ी बाते कहीं हैं जिसमें उसने कहा है कि मैं परदाफाश करूँगा सब का परदाफाश करूँगा साथ ही गिरफतारी को लेकर के उसने बाते कहीं है कि अगली गिरफतारी जो है वो अर्वन केच्चिवाल की होगी तो अब देखिए ये मामला जो है वो दरसल बहुत पेचीधा होता जा रहा है एक तरफ अगर आप देखें तो मनीश सिसोधिया जो है वो इस समय सामना इस चीज का कर रहे हैं कि उन्हें क्या जमानत मिलेगी या नहीं ED की कस्टडी मिलेगी या नहीं इन तमाम चीजों को लेकर के कोर्ट में जूज रहें वहीं दूसरी तरफ सुकेश चंद्रशेखर ने आज कुछ बड़ी बाते कह दी है सयोगी अली हमारे साथ बने हुए अली अब देखिए एक तरफ जहां राउज एवेन्यू कोर्ट में मनीश सिसोधिया के मामले पर सुनवाई चल रही है वहीं दूसरी तरफ एक और पहले तो लेटर बंप पोड़ रहा था सुकेश लेकिन अब उसने बयान देते हुए कहा है कि अगली गिरफतारी अरविंद केज़िवाल की ठीक है बिल्कुल सागर पट्याला हाउस कोर्ट में अपटी पेशी के दौरान ये बात कही है कि अब अरविंद केज़िवाल एक पारी है अरविंद केज़िवाल गिरफतार किया जाएगा इस पूरे मैं सब को एक्सपोस करूंगा यानि कि उसे कहने का मतलब यह है कि कई सारे उस पर ऐसे सारे सबूत मौजूद है जो समय चलते हों सब के सामने लेकर आएगा हमेशा जब भी उसने कोई चिठी लिखी है जेल से उसमें यही कहा है कि आमादी पार्टी के जो सीम है अरविंद केज़िवाल वो बेहत भरस्ट है उन्होंने इस पूरे जितों मनी लॉंडिंग मामले में जो दर्ज है केस जिसकी उस सजा काट रहा है उसमें जितनी भी कर मामले में कनेक्शन सुकेश चंदर शेकर के साथ आमाद्मी पार्टी का भी रहा है जिस तरह से हो कह रहा है सबको एक्सपोस करूँगा सबका परदाफाश करूँगा जब जब उसने चिट्थी लिखे जब उसने ये कहा और अब तो उसने खुद मीडिया के कैमरे पर ये बयान दे दिया है जो साती पत्रकार वहां मौजूद थे उन्हों जब सवाल किया तो उसने कहा मैं सबको एक्सपोस करूँगा और अगली बारी जो है अर्विन किर्ज अब आगे हम आपको दिखाएंगे कि एडी ने आज कहां कहां चापे मारे है और लालु यादव का जो परिवार है वो कैसे अब एडी के शिकंजे में आते जा रहा है वो भी आपको दिखाएंगे झाल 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 झाल